आज बना रही हूं मैं काना जी की पगड़ी देख सकते हैं आप बहुत सुन्दर लग रही है पूरी वीडियो दिखें स्वागत है आपका मेरे स्यूटूब चैनल सीवा महता यूकी जिरुवन व्लॉग में तो आज मैं आपनों को सान इटिंग के नई वीडियो शेयर कर रही हूं मैंने बनाई है काना जी के लिए पगड़ी तो पगड़ी कैसे बनाते हैं यह पूरी वीडियो देखें आपनों क कि पगड़ी यह देखें मैं बनारी हूं लड़्डू को पाल के लिए पगड़ी और इसमें मैंने टोटल डाले हैं 34 फंदे और 9 नंबर की सलाई यूज की है आप भी किजिए 9 नंबर की सलाई यूज और 34 फंदे इसमें डाल लीजिए और step by step आप लोगों को हर चीज बता तो सबसे पहले हम उल्टा उल्टा बिनेंगे देख सकते है तागा अपनी तरब सृलाई आपनी तरह रकते हुए पूरी लाईन को उल्टा कंप्लीट करेंगे इस तरीके से मैंने यह उल्टा उल्टा बिनते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर दिये, इसी तरीके से आपने भी पूरी लाइन कंप्लीट करनी है, तागा अपनी तरफ से लाई अपनी तरफ रखते हुए, और जो पीछे की साइड है, पीछे की साइड भी हम उल्टा दूसरा तागा यूज करके दूसरा क्या मतलब गजो चाहिए तागा यूज करके क्यों कि वह रेड़ा वाइट भीनारी हो और अब हम फॉर सिलाइवें चीद्री बना लेंगे इस तरी चाहिशे करते हुए पोर रो सिधी सिधी कंप्लेट सलें लिगे और फोर पीछे से यह पीछे की साइड तो हम इसको उल्टा ही बनाएंगे और आगे की साइड इसको में सीधा बना रही होई सब्सक्ते हैं आगे की रो मैंने इस तरीके से कंप्लेट कर ले सीधी सीधी बिनते हुए ये ये देखें आप और पीछे की रो कैसा करना है वो बताती हूँ पीछे हमने उल्टा उल्टा बिनना है, यानि कि तागा आपनी तरब से लाई अपनी तरब रखते हुए, इस तरीके से पूरी row complete करेंगे, इसी तरीके से हमने 4 रो आगे से और 4 रो पीछे से complete करने हैं, पुरा करके दिखाती हूं, यह देख सकते हैं, मैंने 4 लाईने नीचे भी complete कर दी, चार लाइने उंपर ले भी complete कर दी है, मतलब चार आगे से चार पीछे से, जब हम दो लाइन complete करते हैं, तब हमारा एक दिखना start होता है row, अब मैं क्या करूंगी, आप मैंने उल्टा बिनना है red से दो लाइने, दो आगे से दो पीछे से, आगे भी उल्टा उल्टाई बनाएंगे इस तरीके से, और पीछे से भी उल्टा उल्टाई बनाके दिखाते हूं आपको, देख सकते हैं आप पगड़ी में एक design भी आ गया है, हाँ पर एक look, और दो लाइने आगे से दो, दो पीछे से मेरी complete हो चुकिया, आप फंदे किस तरीके से कम करने देखो, इस तरीके से दो फंदे लिए, दो का हमने एक किया, फिर जो एक बचा उसे आगे slime डाल दिया, फिर दो काई किया, जो एक बचा आगे स्लाई में डाल दिया, इस तरीके से हमने फंदे पूरे क्लोच कर लेने हैं, दो काई करते वे और जो बचेगा उसे आगे स्लाई में डालते वे पूरा कंप्लेट कर गे दिखाती हूं, दीके इस तरीके से मैंने सारे फंदे क्लोच कर ये नाश्ट में एक फंदा बचा, इस तरीके से हमें तागा कट करके ये फंदा भी निकाल लेना है, तागा कट कर लिया, इस तरीके से ये, ये मेरा पकड़ी का तयाल हो गया है, इस तरीके से हमने, यह नीचे से हेड जाएगा यह इस तरीके से सीधी पट्टी रखनी है जो यह देखिए यह भाग देखिए यहाँ पर है इस तरीके से हमने यह सीधी पट्टी रखनी है इस तरीके से यहाँ पर और जो उपर से सिलती हूँ और उपर से भी इस तरीके से बंद करके दिखाती हूँ आप देखिए हम यहाँ अंदर से सिलेंगे देखिए अ कि नॉट लगा लेजी एक रडमने इसमें गाठ लगा लेजे तागे में यह देखिए ताग लगा और एक पूई बटन लेजरे ओवह बटन लगा लेज़े मेरे पासे की यह बटन था था तो मैं इसी को लगा लेती हूं यह देखिए एक दो बार पक्का कर लिजे जिससे कि यह खुले न यह काफी अच्छी पगड़ी रेडी होने वाली है मेरे अभी देख सकते हैं यह देखिए पगड़ी तैयार हो गई है पीछे से भी सिलके और काफी सुन्दर लग रही है